All right, Sadhguru. An epidemic today PUBG.
अच्छा सदगुरु, आजकल की दुनिया में एक महामारी है, PUBG. क्या आप PUBG खेलते हैं?
अरे मैंने इसका नाम ही तब सुना जब प्रधानमंत्री जी ने तीन दिन पहले इसकी बात की।
तो तो मैं
ये एक तरह का लड़ाई का खेल है क्या?
जी, लड़ाई का खेल है। तो मेरे कई दोस्त मुझसे बात करने से ज़्यादा PUBG खेलना पसंद करते हैं। शायद ये मेरे बारे में कुछ बताता है, पर वे PUBG ज़्यादा खेलना चाहते हैं।
They do. They want to play PUBG more. And uh, with main premise and the amount of screen time on PUBG, what do you the impact
उस खेल की बुनियाद हिंसा है और वे इतना समय PUBG खेलते हैं। आपको क्या लगता है कि PUBG का आजकल के युवाओं के मन पर और सभी खेलने वालों पर क्या असर पड़ रहा है?
all its
ये हमें किस दिशा में लेकर जा रहा है?
leading us?
देखिए, अगर कोई मज़े के लिए कुछ समय कोई गेम खेलता है तो ये मेरे लिए कोई मुद्दा नहीं है। लेकिन मैंने सुना है, मुझे नहीं पता कि भारत में क्या आंकड़े हैं, पर अमेरिका में 18 से 26 साल के लोग दिन में औसतन साढ़े चार से छह घंटे तक ये गेम खेलते हैं।
On an average, most people four and a half to six hours games.
मुझे लगता है हम एक बेवकूफ़ पीढ़ी तैयार करेंगे।
We are about to produce generation. Yes, if you feel heroic by shooting pictures, phone screen,
हाँ, अगर आप स्क्रीन पर चित्रों को मारकर हीरो बन रहे हैं, फ़ोन स्क्रीन पर, बड़े स्क्रीन पर या फ़ोन पर?
जी, फ़ोन स्क्रीन।
फ़ोन स्क्रीन। मुझे नहीं लगता कि यह बहादुरी है, यह बेवकूफ़ी है। बस मज़े के लिए कुछ खेलना अलग बात है।
just playing is different.
आप कुछ समय तक कुछ खेल सकते हैं, कोई भी मनचाहा खेल खेल सकता है, ये ठीक है, लेकिन पूरी ज़िंदगी कोई बस यही या वही खेलता रहे,
Anybody can play any game they want, it's okay. But all your life, somebody is just playing this, somebody is just playing that, I think you're trying to find some substance, a substance that you don't have.
मुझे लगता है कि आप कुछ बड़ा ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं, वो बड़ी चीज़ जो आपके पास नहीं है।
You want to be a warrior without having to shed your own blood.
आप फौजी बनना चाहते हैं, पर आप में अपना खून बहाने की हिम्मत नहीं है। युद्ध का मतलब दूसरों का खून बहाना नहीं है।
War is not about setting other people's blood, you are willing to shed your own, that's why you go.
आप वहाँ जाते हैं क्योंकि आप अपना खून बहाने को तैयार हैं।
Hmm? Not that you want to,
हुँ? आप ऐसा चाहते नहीं हैं, पर आप तैयार हैं।
that's what makes
यही एक योद्धा को अलग बनाता है, क्योंकि वो वहाँ जाता है और वो मरने को तैयार है।
different.
शायद वो वापस आ जाए, पर वो मरने को तैयार है, पर फ़ोन पर नहीं।